हेलो स्टूडेंट्स, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल IndiaOldDays में। आज हम इस वीडियो में पुरापाषाण काल के बारे में पढ़ेंगे। तो पुरापाषाण काल में पढ़ने से पहले मैं आपको पहले जो इतिहास से संबंधित जो भी चीज़ें आपको मैंने पढ़ाई हैं, इतिहास के काल विभाजन को लेकर जो भी चीज़ें मैंने आपको यहाँ पर बताया है, उन सभी के बारे में एक बार थोड़ा सा रिवीजन कर लेते हैं। तो देखिएगा, जो भारतीय इतिहास है इसको तीन भागों में बांटा गया है। वो कौन कौन से हैं? प्राग ऐतिहासिक काल, आद्य ऐतिहासिक काल और ऐतिहासिक काल, ठीक है ना। इनके बारे में हमने डिटेल से पहले पढ़ा है, वहाँ पे आप ये वीडियो देखिएगा इनके। और जो प्राग ऐतिहासिक काल है, जो स्टार्टिंग का जो काल है जिसमें पुरातात्विक साक्ष्य ही मिले, उन्हीं से ही हम प्राचीन भारतीय इतिहास के बारे में जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। उस प्राग ऐतिहासिक काल को फिर से तीन भागों में डिवाइड करा गया है। वो कौन कौन से हैं? पुरापाषाण काल, मध्यपाषाण काल और नवपाषाण काल, ठीक है। तो यहाँ पर हम पढ़ेंगे पुरापाषाण काल। अब देखिएगा, पुरापाषाण काल है ये प्राग ऐतिहासिक युग का ही एक पार्ट है, अर्थात हम कह सकते हैं कि प्राग ऐतिहासिक युग के समय का ही यह है एक समय है। और पुरापाषाण काल है, इसको अंग्रेजी में PALEOLITHIC AGE से भी जाना जाता है। कई बार परीक्षा में पूछ लेते हैं पुरापाषाण काल का अंग्रेजी नाम, तो आपको यहाँ पे इसको ध्यान में रखना है। तो पुरापाषाण काल है ये प्राग ऐतिहासिक युग का वह समय है जब मानव ने पत्थर के औजार बनाना सबसे पहले आरंभ किया। अब देखिए, प्राग ऐतिहासिक युग के बारे में हमने पहले आपको बताया हुआ है। तो प्राग ऐतिहासिक युग क्या था, जिसमें पुरातात्विक स्रोतों के जो साक्ष्य हैं वो पुरातात्विक ही मिले हैं, अर्थात इतिहास की जानकारी के लिए कोई लिखित साक्ष्य नहीं मिला है, पुरातात्विक साक्ष्य ही मिले हैं जिनको अपन देख के और किसी चीज़ का अंदाज़ा लगा सकते हैं कि भाई ये पत्थर से बनी हुई ये चीज़ है, ये कोई पशु हो सकता है, ये कोई पक्षी हो सकता है, ये वो औजार हो सकते हैं, ये उस समय इस चीज़ की खेती करते होंगे, कुछ भी मान लो। तो और उस समय ज़्यादातर जो साक्ष्य हैं वो पत्थरों के मिले हैं, तो इसको पाषाण युग भी कहा गया है। किसको? प्राग ऐतिहासिक युग को। और इसी को ही तीन भागों में बांटा भी गया है, पुरापाषाण काल, मध्य पाषाण काल और नवपाषाण काल। अब देखिएगा, जो पुरापाषाण काल है इसके बाद मध्य पाषाण युग का आरंभ हुआ, जब मनुष्य ने खेती करना शुरू किया था। तो पुरापाषाण काल में तो क्या था, ओनली जो मनुष्य है वह है शिकार करता था, वह भी पत्थर से करता था। पत्थर से मार पत्थर मार के मान लो भाई किसी पशु को उसने मारा, फिर खा लिया, उसको कच्चा खा लिया। और फिर क्या हुआ, धीरे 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 मनुष्य को और ज़्यादा ज्ञान हुआ तो उसने आग का आविष्कार किया था, वह भी पुरापाषाण काल में हुआ था। और फिर वह मांस को पका के खाने लगा था, जब तक ये खेती नहीं करने लगा था। फिर जैसे जैसे यह है मध्य पाषाण काल में आता है, ये खेती करना प्रारंभ करता है और पशु भी रखना प्रारंभ कर देता है। तो पुरापाषाण काल का समय ये पाँच लाख ईसा पूर्व से दस हजार ईसा पूर्व है। पुरापाषाण काल को जलवायु परिवर्तन तथा उस समय के पत्थर के हथियारों तथा औजारों के प्रकारों के आधार पर तीन भागों में विभाजित किया है। पुरापाषाण काल को भी तीन भागों में विभाजित किया। वो तीन भाग कौन से हैं? निम्न पुरापाषाण काल, मध्य पुरापाषाण काल और नव पुरापाषाण काल। निम्न पुरापाषाण काल है, इसका समय क्या है? पाँच लाख ईसा पूर्व से पचास हजार ईसा पूर्व है। मध्य पुरापाषाण काल है, इसका समय पचास हजार ईसा पूर्व से चालीस हजार ईसा पूर्व है। नव पुरापाषाण काल है, इसका समय चालीस हजार ईसा पूर्व से दस हजार ईसा पूर्व तक। इसी प्रकार अब देखिएगा निम्न पुरापाषाण काल। तो निम्न पुरापाषाण काल के बारे में हम सबसे पहले पढ़ेंगे। तो यह है पाँच लाख ईसा पूर्व से पचास हजार ईसा पूर्व तक है। निम्न पुरापाषाण काल में आग का आविष्कार किया गया। मानव है वह समूह में रहकर शिकार करके भोजन का संग्रह करता था। और निम्न पुरापाषाण काल इसके स्थल कौन से हैं? कश्मीर, राजस्थान का थार, उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर में बेलन घाटी, भीमबेटका की गुफा, नर्मदा घाटी जो कहाँ पे है? मध्य प्रदेश में, सोहन नदी घाटी, कर्नाटक और आंध्र प्रदेश। और मुख्य औजार कौन से थे निम्न पुरापाषाण काल के? काट, जाइट, पत्थर से बनी कुल्हाड़ी, हस्त कुल्हाड़ी, या फिर इसको अपन हस्त कुठार भी कह सकते हैं, गंडासा जिसको खंडक भी कहा गया है। अब अगला आता है मध्य पुरापाषाण काल। यह पचास हजार ईसा पूर्व से चालीस हजार ईसा पूर्व तक चला। मध्य पुरापाषाण काल को फलक संस्कृति भी कहा जाता है। इस काल में पत्थर के गोले से वस्तुओं का निर्माण किया जाने लगा था। और प्रमुख स्थल कौन से है? मध्य प्रदेश की नर्मदा घाटी, राजस्थान का डीडवाना, महाराष्ट्र का नेवासा, उत्तर प्रदेश का मिर्जापुर तथा पश्चिमी बंगाल का बाकुंडा और पुरुलिया। और मध्य पुरापाषाण काल के मुख्य औजार पत्थर की पपड़ियों के बने फलक, छेदनी और खुरचनी। हथियारों में काटजाइट के अलावा जेस्पर एवं चर्ट आदि पत्थरों का प्रयोग होने लगा था।
अब अंतिम जो पुरापाषाण काल का जो विभाजन है वह है उच्च पुरापाषाण काल। ये था चालीस हजार ईसा पूर्व से दस हजार ईसा पूर्व। इस काल में होमोसेपियंस अर्थात आधुनिक मानव का उदय हुआ था। इस काल का मानव शैलाश्रयों में रहने लगा था। मानव चित्रकारी और नक्काशी करना जान चुका था। इस काल के चित्रकारी के साक्ष्य मध्य प्रदेश स्थित भीमबेटका की गुफाओं से प्राप्त हुए हैं। तो देखिएगा ये पॉइंट एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। कई बार पूछा जाता है होमो होमोसेपियंस क्या आ, कौन थे? वो वो थे आधुनिक मानव। और ये जो आधुनिक मानव है इसका उदय कहाँ से माना गया है? वह पुरापाषाण काल। पुरापाषाण काल में भी कौन सा पुरापाषाण काल? उच्च पुरापाषाण काल। समय भी पूछ सकते हैं आधुनिक मानव का के उदय का, वो है चालीस हजार ईसा पूर्व से दस हजार ईसा पूर्व का काल। और जो शैलाश्रय इसका अर्थ क्या होता है? पत्थरों में गुफाएं बनाना। और जो मानव चित्रकारी और नक्काशी का जो पहला साक्ष्य है वह कहाँ से मिला है? वो मध्य प्रदेश के भीमबेटका की गुफाओं से, ठीक है ना। थोड़ा सा इसको ध्यान से देखिएगा यहाँ पर। और उच्च पुरापाषाण काल के जो प्रमुख स्थल है वो है यूपी स्थित बेलन घाटी, महाराष्ट्र स्थित बीजापुर एवं इनाम गांव, केरल का चित्तूर, झारखंड का छोटा नागपुर का पठार। प्रमुख औजार हड्डियों से बने औजार और फलक और तक्षणी। तो देखिएगा स्टूडेंट्स, यहाँ पर हमने पुरापाषाण काल के बारे में पढ़ा है और प्राग ऐतिहासिक काल के बारे में या फिर भारतीय इतिहास का काल विभाजन हम पहले ही पढ़ चुके हैं। तो आप वहाँ पर हमारे जो यूट्यूब चैनल पे जो हमारा जो प्लेलिस्ट है उस पर आप देखिएगा और वीडियोस को पढ़िएगा, देखिएगा, सुनिएगा, ताकि आपको एग्ज़ाम की दृष्टि में, ताकि आपको एग्ज़ाम में सहयोग मिल सके। तो धन्यवाद। और आप हमारे Facebook पे हमें लाइक और शेयर करें और Twitter पे आप हमें फॉलो करें और हमारे WhatsApp पे बने ब्रॉडकास्ट चैनल से जुड़ें ताकि आपको नए नए वीडियोस मिल सके, आपको इतिहास के बारे में नई नई जानकारियाँ प्राप्त हो सके। धन्यवाद।